Hello friends, welcome to my YouTube channel study with Priya. अब हम सीटेट के पेपर फ़र्स्ट का मैथ का पोर्शन सॉल्व करेंगे, जो कि 21 जनवरी 2024 को हुआ था। देखते हैं, हमारा पहला क्वेश्चन है थर्टी वन नंबर क्वेश्चन। देख लीजिएगा आपके में किस नंबर पर है ये क्वेश्चन, ठीक है। इसमें नीचे दिए गए संख्या पैटर्न को देखना है और बताना है आगे कौन सी संख्या इसमें आएगी। इसका आंसर था हमारा थर्टी वन का ऑप्शन है थ्री, दो सौ सोलह और तीन सौ तिरालीस। अगला है थर्टी टू नंबर क्वेश्चन, पच्चीस पैंतालीस चार प्राप्त करने के लिए निन्यानवे जीरो नौ जो भी संख्या है इसमें से ये घटाना होगा। तो क्या घटाना होगा? पच्चीस तिरसठ, इसका आंसर है बत्तीस का ऑप्शन तीन, ठीक है। अगला है तैंतीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सबसे अधिक उपयुक्त है? इसमें थर्टी थ्री का ऑप्शन फोर है, गणित की लैब जरूरी है क्योंकि यह क्रियाशील गतिविधियों का असर प्रदान करती है। अगला है हमारा प्रश्न थर्टी फोर नंबर, इसमें देखिए क्या लिखा है, निम्नलिखित में से कौन सा स्कूली गणित में इबारती सवालों के लिए सही है? तो इबारती सवाल उन अभ्यासों को संदर्भित करते हैं जहां बच्चा परिस्थिति को ऐसा औपचारिक रूप देता है, इसको थोड़ा सा जिसमें गणितीय तकनीक को लागू किया जा सके। तो ये हमारा फोर ऑप्शन इसका सही है, ठीक है। अगला है thirty five number question, thirty five का क्या है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार शिक्षार्थियों का आकलन। ये हमारा कौन सा नंबर का क्वेश्चन है? थर्टी फाइव। थर्टी फाइव का ऑप्शन वन हमारा सही है, संज्ञानात्मक, भावात्मक, मनोगत्यात्मक आयाम। अगला देखते हैं थर्टी सिक्स नंबर हमारा क्वेश्चन है, इसमें क्या है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 का भारत का ज्ञान के बारे में बताती है, निम्नलिखित में से इसमें से क्या सम्मिलित नहीं है? इसमें क्या सम्मिलित नहीं है? थर्टी सिक्स का ऑप्शन हमारा थ्री है, विद्यार्थियों के ज्ञान में वृद्धि के आकलन के लिए औपचारिक परीक्षाएं। थर्टी सिक्स का हमारा थ्री हो गया। अगला है thirty seven number question, thirty seven क्या है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार एक प्राथमिक गणित कक्षा में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रियाएं सबसे कम रूप से प्रासंगिक हैं? थर्टी सेवन का ऑप्शन फोर है, सूत्र को याद करना। थर्टी एट नंबर क्वेश्चन, इसमें क्या करना है थर्टी एट में देखिए, गणित शिक्षण में संज्ञानात्मक संघर्ष के विचार के लिए निम्नलिखित में से कौन से कथन सबसे उपयुक्त है? थर्टी एट का ऑप्शन टू सही है, केवल एक। संज्ञानात्मक संघर्ष के प्रति बच्चों को सुगम्य बनाने के शिक्षक के विचारपूर्ण प्रयासों को से उनकी गणित समझ को बढ़ावा मिल सकता है। थर्टी एट का ऑप्शन टू हमारा सही है, ठीक है।
अगला है थर्टी नाइन नंबर, इसमें क्या है, एक संख्या में आठ जोड़ दिया जाए तो वह दुगनी हो जाती है, इसका आंसर एट होगा, ऑप्शन वन। अगला है त्रिभुज के सभी कोणों का योग, दूसरा इसका आंसर होगा एक सौ अस्सी होता है। अगला है फोर्टी वन, वन मिलीमीटर किसके बराबर होता है, पॉइंट वन सेंटीमीटर के बराबर, इसका ऑप्शन वन सही है। अगला प्रश्न है फोर्टी टू नंबर, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें सॉरी इसमें है हमारा तीसरा, ना एक ना तो अभाज्य है और ना ही भाज्य है, ठीक है, ये हमारा आंसर होगा फोर्टी टू का। अगला हमारा प्रश्न है फोर्टी थ्री नंबर, इसमें क्या है, ब्रिज के पास अपनी पसंद की ज़मीन घेरने के लिए सौ मीटर का तार है, वह सबसे बड़ा ज़मीन का टुकड़ा लेना चाहता है, निम्नलिखित में से उससे किस माप का टुकड़ा लेना चाहिए ताकि ज़मीन का क्षेत्रफल अधिकतम हो? इसमें twenty five into twenty five ये दूसरा फोर्टी थ्री का हमारा ऑप्शन हो गया दूसरा, ठीक है। अगला है फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन, एक वर्ग सदैव सम बहुभुज होता है, इसमें आंसर वन होगा। अगला है फोर्टी फाइव नंबर, इसमें क्या है, पर्स भेजने की दरें नीचे दी गई हैं, पार्सल पार्सल का भार इतना है और फिर इसमें क्या बताना है, दरों को देखकर पार्सल भेजने की सही राशि का चुनाव करना है। फोर्टी फाइव का ऑप्शन थ्री हमारा सही है, फिफ्टी सेवन इसका आंसर होगा, ठीक है। अगला है फोर्टी सिक्स नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा आरंभिक संख्या अवधारणा बनाने से संबंधित है? इसमें हमें फोर्टी सिक्स का बताना है ऑप्शन टू ए और बी सही है, ऐकिक संगति, पदानुक्रमिक समावेशन। अगला हम देखते हैं फोर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन, इसमें क्या गणित शिक्षण में विभिन्न प्रकार के तरीकों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सत्य नहीं है? फोर्टी सेवन का हमारा आंसर वन होगा, यह बच्चे के अधिगम में बाधा डालता है क्योंकि यह भ्रम की अगुवाई करता है। अगला है फोर्टी एट क्वेश्चन, यामिनी ने एक पासा दस बार उछाला, निम्नलिखित में से इतने परिणाम प्राप्त हुए, अधिकतम बार प्राप्त संख्या तीन है, ऑप्शन वन इसका सही है। अगला हमारा प्रश्न है फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन, इसमें क्या है, कक्षा तीन के विद्यार्थी पच्चीस गुणे पाँच को इस प्रकार हल किया, तो इन निम्नलिखित में दोहरा क्या दोहराना इस भ्रांति को सुधारने के लिए सबसे उपयुक्त होगा? पुनर्समूहीकरण की अवधारणा, इसमें इसका ऑप्शन वन सही है, फोर्टी नाइन का वन है। अगला है इसमें बताना है इसकी वैल्यू पचास, ये संख्या है, इसकी वैल्यू बताना है, इसमें इसका आंसर क्या आएगा, पचास का ऑप्शन नंबर वन सही है, सिक्सटी फोर। अगला है फिफ्टी वन नंबर, इसमें क्या है, इसमें बताना है समकोणों में डिग्रियों की संख्या बतानी है, फिफ्टी वन का ऑप्शन टू सही है, दो सौ चालीस है इसका आंसर। अगला है फिफ्टी टू नंबर क्वेश्चन, प्राथमिक स्तर पर आंकड़ों का प्रबंधन के परिचय के लिए निम्नलिखित में से क्या सबसे उपयुक्त है? इसमें से बताना है क्या सबसे उपयुक्त है, तो देखिए एक मिनट बताते हैं। फिफ्टी टू का ऑप्शन हमारा वन सही है। कक्षा में विद्यार्थियों की लंबाई, उनका पसंदीदा खाना, रंग, कार्टून इत्यादि पर आंकड़े इकट्ठे करना, आंकड़ों पर आधारित प्रश्न पूछना। अगला है फिफ्टी थ्री नंबर क्वेश्चन, इसमें क्या बताना है, किसी स्थान पर जीरो से आरंभ करके एक मेढक तीन कदम और खरगोश सात कदम छलांग लगाते हैं, निम्नलिखित में किस कदम पर वे दोनों सात छलांग लगाएंगे?
फिफ्टी थ्री का ऑप्शन हमारा टू सही है, फिफ्टी थ्री का option two, three seven eight. अगला है फिफ्टी फोर नंबर, साढ़े सात के जी नमक से इतना ग्राम के कितने पैकेट बनाए जा सकते हैं? क्वेश्चन नंबर हम देख लेते हैं क्या है, फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर का ऑप्शन थ्री, नब्बे, आंसर इसका नाइन्टी। अगला है पचपन नंबर का क्वेश्चन है, इसमें क्या करना है, निम्नलिखित में से कौन सी प्राथमिक स्तर पर गणित भाषा की विशेषता होनी चाहिए? फिफ्टी फाइव का ऑप्शन टू हमारा सही है, ए और सी होना चाहिए, यह सटीक होनी चाहिए, बच्चों के दैनिक जीवन में उपयोग की जाने वाली भाषा के माध्यम से इसमें प्रबलित किया जाना चाहिए। अगला हमारा प्रश्न है fifty six number question, fifty six, इसमें देखिए कक्षा में एक बच्चे ने ये क्वेश्चन दिया गया को हल करवाते समय अध्यापिका ने स्पष्ट किया कि हमें सात में से दो को घटाना है, दो छोटा है सात से इसलिए हमें आठ से उधार लेना पड़ेगा, ऐसा उन्होंने बताया। तो इस परिस्थिति में अध्यापिका को क्या करना चाहिए, जो ये प्रश्न है देख लीजिएगा। तो हमारे क्वेश्चन कौन सा है, हमारा क्वेश्चन है फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स का आंसर वन है। अध्यापिका को उधार शब्द को बदलकर पुनर्समूहीकरण का उपयोग किया जाना चाहिए और पुनर्समूहीकरण की प्रक्रिया दिखानी चाहिए। अगला है फिफ्टी सेवन नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गणितीय अधिगम को प्रोत्साहित करने के लिए सबसे कम उपयुक्त है? फिफ्टी सेवन का ऑप्शन नंबर थ्री, ज्ञानार्जन को हतोत्साहित। देखिए इसमें मैक्सिमम सीटेट के क्वेश्चन पेपर में यही होता है, जहाँ हतोत्साहित लिखा हो, बाधा लगा हो लिखा हो, या फिर इस प्रकार से हतोत्साहित करना चाहिए अंतर्ज्ञान को, क्योंकि वह गणितीय विचारों को विकसित करने में बाधा डालती है, क्योंकि सबसे कम उपयुक्त यही है, ठीक है। तो उनमें वो ऑप्शन ही सही होते हैं मैक्सिमम टाइम में, ठीक है। अगला हमारा है फिफ्टी एट नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसकी लागत सबसे कम है? तो इसमें पचहत्तर इतने रुपए के पैकेट वाले इतने पैकेटों की, ठीक है। अगला है फिफ्टी नाइन का आंसर बता देते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा मॉडल शुरुआती कक्षा के शिक्षार्थियों में इकाई दहाई और सैकड़े के संबंध में अवधारणा समझ विकसित करने के लिए सबसे कम उपयुक्त है? इसमें से मुद्रा ऑप्शन वन। अगला है सबसे लास्ट क्वेश्चन, जब शिक्षिका यह सुनिश्चित करती है कि उसके द्वारा बनाया गया टेस्ट उस टेस्ट के उद्देश्यों एवं कसौटी को पूरा करते तब मूल्यांकन किस पक्ष का उपयोग किया जाता है? वैधता का ऑप्शन फोर है इसका आंसर। तो अपना आंसर मिला लीजिएगा और प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपसे के कितने क्वेश्चन सही रहे। चलिए धन्यवाद।